So finally, बहुत लंबे टाइम, हम Marvel को भी अपने वीडियो में include करने वाले है आज के इस वीडियो में हम Marvel Universe के कुछ powerful characters को Goku की कुछ powerful transformations के साथ compare करने वाले है Well, Hello Super Friends, कैसी है मैं Super Public का हो, बहुत ज्यादा बढ़िया होगी यह Marvel के Cosmic Beings vs Goku की powerful transformation कौन ज्यादा powerful है, आज के इस वीडियो में हम यही देखने वाले है तो Marvel की तरफ से यहाँ पर हमने character लिये है Raven King Thor, The One Below All, Living Tribunal and Beyonder और जो Goku की powerful transformations है, वो है Super Saiyan 20,000, Super Saiyan Infinity, Future Goku and Angel Goku और यह सारी ही battle separate separate होगी, जिससे हमें battle का एक clear winner देखने को मिलेगा वैसे अगर तुम्हें यह वीडियो पसंद आती है, तो वीडियो को like करके channel को subscribe जरू कर देना तो चलो अभी इस वीडियो को शुरू करते है, सबसे पहले battle की बात करें, तो यह रहने वाली है Rune King Thor vs Angel Goku की बीच में, सो अगर सबसे पहले बात करें, Rune King Thor की power and abilities की तो Rune King Thor के पास Rune Magic है, जिससे वो reality को manipulate का सकता है, याने reality में अपने हिसाब से छेट चाड़ कर सकता है और तो और यह time and space को manipulate का सकता है, यह इतना जादा powerful हो चुका है कि यह past, present and future को एक साथ देख सकता है Rune King Thor ने खुद को पूरे universe के साथ merge कर लिया है, जिस वज़े से universe में होने वाली छोटी से छोटी activity भी इसको easily पता लग जाती है इसको universal level में omnipotent, omnipresent and omniscient बताया गया है Rune King Thor के पास odd in force है, जिसके एक normal attack भर से यह galaxies को destroy कर सकता है लेकिन दूसरी तरफ है Angel Goku, जो कि अभी Angel के level पर जा चुका है, जो time and space and reality को manipulate कर सकता है Angel Goku ने ultra instant को पूरी तरह master कर लिया है, और इस वकित इसका ultra instant grand priest के level के जिता है तो आप समझे सकते हैं, इसकी speed बहुत जादा है Angel Goku की powers में कोई limitation नहीं है, जैसे हमें देखने को मिलता है ना कि Angels की power में limitations है, वैसा इसकी powers में नहीं है Angel Goku को hand to hand में राना next dream possible है Angel Goku multi universes के अंदर अपनी चानुसर आ जा सकता है, और multi universes के अंदर ऐसा कोई being नहीं है जो इसको हरा सकता है तो भी बात आती हैं, दोनों के बीच में battle को कौन win करेगा स्वेयर देखो, यहाँ पर इनके feats clearly खुद ही बता रहे है कि इस battle को कौन win करेगा जहाँ एक तर्फ Reun King Thor को universal level बताया है, वहीं दूसरी तर्फ Angel Goku को multi universal level character बताया है वस्तविक्ता के साथ जाको, इस शरा पर दुनिया में, चीज़ें ऐसे नहीं चलती, जैसे आप चाहते हो वैसे Reun King Thor ने दोस गुसी टब अफ इन shadows के जो gods थे, जो की Asgardian gods के भी gods थे, जो उनको powers देते थे उनको indirectly defeat किया है, मतलब उनकी उस thread को, जिससे वो Asgardian gods से connect रहते थे, उसको सिर्फ एक attack में ही पूरी तरह तबाह कर दिया है और ये gods आउटर वर्स से लेवल कंसिडर किये गए थे, जो अगर इस speed के इस आप से देखा जाए, तो Reun King Thor ए Angel Goku को defeat का सकता है, ज्योंकि उसने आउटर वर्स से लेवल characters को defeat किया है बात करें, नेक्स्ट बैटल की जो की रहने बारी है, The One Below All vs. Future Goku की जहां The One Below All counterpart है, The One Above All का, और ये आमें तब देखने को मिला था जब इसने immortal हल को possess का लिया था The One Below All नाई Omnipotent Being है, और जैसे The One Above All light है, तो One Below All एक darkness है, अंधकार है The One Below All भी time, space and reality को अपने हिसाब से बदल सकता है, इवन ये darkness manipulation, void manipulation जैसी powers भी रखता है और इसने immortal हल को पूरी तरह immortal बना दिया था, यानि की हल को चाहा कर भी नहीं मर सकता था, और तो और उसकी strength की कोई limit ही नहीं रही थी वो universe इसको आपने सिर्फ एक चुटकी में तबाह करने की शक्ति रखता है, दिवन भी लॉल multiverse के अंदर कुछ भी कर सकता है लेकिन इसकी सबसे बड़ी weakness ये है कि ये खुद actual world के अंदर नहीं आ सकता है, इसको एक body की जरूरत परती है वहीं बात करें future Goku की, तो future Goku वो character है जो universes को create and destroy करता है future Goku की एक transformation है जिसका नाम है pure eternal form इस form में जाने के बाद Goku एक pure light में तबदिल हो जाता है, इसकी कोई humanal form ही नहीं रहती है और ये वही form है जिसने non-canon के सबसे ताकतवर ancient god को सिरफ 50% power में सरपास कर दिया था future Goku को ही Goku की अभी तक की सबसे ताकतवर transformation बताय गया है, future Goku ही सभी celestial beings को बनाता है, उनको powers देता है और तो और omniverse के अंदर जो जो powers exist करती है, वो सारी शक्तियां future Goku से ही निकली है normal world में future Goku को actual god कहा गया है, तो इस battle का भी clear winner future Goku है क्योंकि यह थे one below all, जब को एक body ढूड़ेगा, actual world में आएगा, तब तक के लिए future Goku को easily इस universe से ही erase कर चुका होगा तो भी बढ़ते हैं, अपनी next battle के तरफ को जोकी रहने वाली है, living tribunal versus super saiyan infinity के बीच में so living tribunal marvel universe का judge है, जो universe के अंदर होने वाली हर एक activities को देखता है and उन activities में अगर कोई उसको बदलाव करने का लगता है, तो वो करता है living tribunal मरे हुऊ को जिन्दा का सकता है, multiverse के laws के साथ छेड़ चाड़ कर सकता है, time, space, reality को अपने हिसाब से बदल सकता है और तो और powerful से powerful character को powerless करने तक की शक्तियां रखता है living tribunal को marvel universe के top 5 beings में consider किया जाता है living tribunal को marvel universe के दी one of a wall का right hand भी का जाता है क्योंकि living tribunal लगभग वो सारे काम कर सकता है जो one of a wall करना चाते है जैसे कुछ मात्रा में stories को बदलना, universe के अंदर होने वाली activities के लिए responsible होना बात करें super saiyan infinity की, तो super saiyan infinity first hell में exist करता है और ये एक नाए omnipotent being है और super saiyan infinity omniscient and omnipotent being है super saiyan infinity भी reality को बदल सकता है, वो अपने सिर्फ एक normal big bang attack से पूरे की पूरे omniverse को destroy कर सकता है तो देखो यार जब omniverse की बात आ गए न, तो यार यहां पर फिर multi universes, outer wars, यह सारी चीज़ें कुछ भी नहीं है यार तो clearly यहां पर super saiyan infinity, limit revenal को हराने की power रखता है तो भी बात करते हैं इस वीडियो के final battle की जो की रहने वाली है प्रे रेटकॉन beyonder versus super saiyan 20,000 देखो यार यहां पर वो beyonder है, जो actual में जब introduce हुआ था न, उस वक्त जो उसको powers दी गई थी, वो वाला beyonder है और उस वक्त जब beyonder के creator ने इसको create किया था, तो उसने सोचा था कि यह character marvel universe का god होगा just like one above all, beyonder, true omnipotent, omnipresent and omniscient था लेकिन फिर one above all को introduce किया गया, और फिर उसकी powers को कम कर दिया गया और अभी यह second powerful being है marvel universe का लेकिन हम pre-retcon की बात करें, तो वो actual में उस time का true god था, जो की अपने creator को represent करता था और इसके opponent में है super saiyan 20,000 वैसे super saiyan 20,000 एक omnipotent being है, क्योंकि यार यह obviously in future super saiyan infinity को हरा देगा और super saiyan 20,000 भी first hell में exist करता है, इसने super saiyan infinity के साथ thousand years तक battle करी थी बेशक मैं इसकी तो मैं कितनी भी powers बता दू, reality को manipulate करता है, conceptual manipulation, conceptual manipulation, information manipulation even इसके पास plot armor भी है, जिसके वाज़े से इसके उपर plot manipulation की power का use भी कर लो, तब इसको कुछ नहीं होगा लेकिन फिर भी यार pre-retcon beyonder उस time के creator को represent करता था so clearly यार pre-retcon beyonder super saiyan 20,000 को हरा देगा क्योंकि यहाँ पर फिर concept लगता है canon and non-canon god का और यह non-canon के मुकाबले बहुत बड़ी बात होती है so yes, यहाँ पर pre-retcon beyonder इस battle को win कर लेगा well, आज कि इस वीडियो के लिए इतना बहुत है आप लोग को इन सभी मैसे सबसे बहतरी इन battle कौन सी लगी मुझे comment section में ज़रूर बताइएगा और इन सभी मैसे आपका favorite character कौन है वो भी मुझे comment section में ज़रूर बताइएगा अभी आप लोग को से मिलते है next video में यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like करके channel को subscribe ज़रूर कर देना and thanks for watching